नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। आपके लिए डिस्क्लेमर, उसके बाद बात करेंगे IDFC FIRST BANK की, इनका रिजल्ट डिस्कस करेंगे। रिजल्ट से हम क्या अच्छी चीज़ें सीख सकते हैं और क्या हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि आने वाले समय में कुछ और ऐसे बैंक होंगे जो ऐसे ही एग्रेसिव हो करके अपने शेयर होल्डर्स को बढ़िया तोहफा देते रहेंगे और बैंक की परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव करते रहेंगे। क्योंकि ये बैंक हमारे पोर्टफोलियो का भी हिस्सा है, तो कारण एक एक चीज़ आपको एक्सप्लेन करेंगे और अच्छे से भी आपको जान लेना चाहिए। सीरियसली ये बैंक बहुत अच्छे काम कर रहा है। अगर ये हर जगह सक्सेसफुल हो जाते हैं तो इनका जो विज़न है ना, वो सच में मतलब ऐसा है कि एक बार के लिए हम आपके लिए वो सपना हो सकता है, लेकिन विज़न जो है वो बहुत तगड़ा है इनका। चलिए रिजल्ट पे चलते हैं, आप वीडियो लाइक कर लीजिए, हम एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। हम सीधे रिजल्ट पे आ चुके हैं और रिजल्ट का आपको एक्सप्लेनेशन देंगे, एक एक चीज़ आपको समझाने की कोशिश करेंगे। ध्यान दीजिएगा ये डेटा लाख में है तो हम इसको करोड़ में कन्वर्ट करके आपसे बोलेंगे, तो थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक। बहुत ध्यान से कुछ बातों को अगर आप देखोगे तो सबसे पहली जो चीज़ आपको दिखेगी, पिछले साल के इस क्वार्टर से इस साल के इस क्वार्टर में जो इंटरेस्ट इनकम है वहाँ पर कमी आई है। इसका मतलब क्या है कि जो लोन डिसबर्समेंट है वहाँ पर थोड़ी सी कमी आई हुई है। ऑफकोर्स सी बात है, तभी यहाँ पर इंटरेस्ट इनकम में कमी दिखने को हमको मिल रही है। और इसी के जस्ट अपोजिट जो इंटरेस्ट एक्सपेंडेड होता है, यानी कि इंटरेस्ट के रूप में जो दिया गया खर्चा होता है, उसको जब हम समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वो टोटल एक्सपेंडिचर में जाकर जुड़ता है, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इनको बाईस सौ आठ करोड़ रुपए खर्च करने पड़े इस साल के इस क्वार्टर में। और यही खर्चा जो है, ध्यान से सुनिएगा, पच्चीस सौ पैंसठ करोड़ रुपए का था पिछले साल के इस क्वार्टर में, जो कि बहुत तगड़ी इंप्रूवमेंट के साथ ये बैंक यहाँ पर हमको दिखा रहा है। इसका कारण समझेंगे, लेकिन इससे पहले हम जस्ट पिछले क्वार्टर में जाएंगे तो हमें वहाँ पर दो हज़ार एक सौ चालीस करोड़ का खर्चा दिखा था। पिछले साल के इस क्वार्टर से बढ़िया इंप्रूवमेंट हमको दिखाई दे रही है, खर्चा कम होना अच्छी इंप्रूवमेंट मानी जाती है, और जस्ट पिछले क्वार्टर से खर्चा बढ़ा है। तो इसको समझने के लिए दो तीन बातें आपको मैं समझा देता हूँ। देखिए, जब भी आपके इंटरेस्ट पे खर्चा कम होता है, इसके दो पहलू हो जाते हैं कि लोग या तो आपके यहाँ अकाउंट कम खोल रहे हैं या फिर अपने अकाउंट से पैसा निकाल ले रहे हैं, कुछ ऐसा ही। अगर वो अकाउंट से पैसा निकाल ले रहे हैं तब तो आपके लिए भी एक बार के लिए वो भी गलत बात है, लेकिन एक्चुअली में ये इनकम मतलब जो खर्चा होता है, इनकम उससे बढ़ जाती है, लेकिन खर्चा कम कैसे होता है उसको समझिएगा। जैसे किसी की एफडी है, ध्यान दीजिएगा, वहाँ पर बैंक को देना पड़ता है आठ परसेंट ब्याज, मान लीजिएगा अभी दे रहा है सात परसेंट के आसपास तो दे ही रहे हैं। अभी वो पैसा शिफ्ट होकर आ जाता है सेविंग अकाउंट में। सेविंग में कितना है, ढाई परसेंट, तीन परसेंट, पाँच परसेंट का सीधा फायदा हो रहा है या चार परसेंट का सीधा फायदा हो रहा है। ये केस सिनारियो इस बैंक के साथ इस क्वार्टर में बहुत तगड़े से हुआ है और जहां तक मैं डिकोड कर पाया हूं यही चीज़ के कारण इनका जो इंटरेस्ट पे खर्चा है वो कम हुआ है। बाकी और भी कारण होते हैं, कभी और किसी और रिजल्ट में एक्सप्लेन करते रहेंगे, आप जुड़े रहिएगा हमारे साथ। अब हम अगर टोटल कमाई और टोटल खर्चों की बात करें तो पिछले साल के इस क्वार्टर से और जस्ट पिछले क्वार्टर से भी टोटल कमाई में एक बड़ा इजाफा हमको पिछले साल के क्वार्टर से दिखाई दे रहा है और पिछले साल के इस क्वार्टर से एक छोटा मामूली सा इजाफा हमको दिखाई दे रहा है। चार हज़ार सात सौ ग्यारह करोड़ की कमाई हुई, चार हज़ार छः सौ उन्यासी करोड़ की कमाई पिछले साल के इस क्वार्टर में हुई थी। अब यहाँ से हमने क्या सीख ली कि खर्चा जो है वो इन्होंने कंट्रोल किया है, कमाई उतनी ही मेंटेन्ड है। अब अगर आप ओवरऑल खर्चे पे आओगे, छः नंबर के पॉइंट पे देखिएगा, 4050 करोड़ का खर्चा हुआ, जो कि पिछले साल के क्वार्टर से थोड़ा सा ज़्यादा है, पिछले साल के इस क्वार्टर से, लेकिन कंट्रोल्ड वे में है। अभी यहाँ से आपको कुछ एंथुजियाज्म नहीं मिला होगा कि बैंक आखिर किस तरीके की परफॉर्मेंस हमको दे रहा है। अब इसकी एक्चुअली परफॉर्मेंस हमको देखने को मिलेगी प्रोविजनिंग से, और यहाँ से जो भी छोटे बैंक हैं उनको भी बड़ी सीख लेनी चाहिए कि बैंक जब यहाँ पर लॉस में था, यानी कि पिछले साल के इस क्वार्टर में जब लॉस में था, वहाँ से एक बड़ा हमको ऐसा मतलब हुआ है ना कि जंप दिखाया है अपने प्रॉफिट्स में कि अगर ए, ए, कोई एक वेबसाइट हो कई गुना प्रॉफिट लिख सकती है या कह सकती है कि लॉस से प्रॉफिट में आई हुई कंपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस ये सब। लेकिन हमको जो समझना है वो समझना है आठ नंबर पॉइंट को कि प्रोविजनिंग किस तरीके से इन्होंने हैंडल की है। और ये हमको बहुत अच्छी चीज़ दिखा रहा है कि पिछले साल के इस क्वार्टर में 2304 करोड़ की प्रोविजनिंग बहुत बड़ी चीज़ होती है ये कि एक इतना छोटा बैंक 2304 करोड़ की प्रोविजनिंग करके बैठा हो। और जस्ट पिछले क्वार्टर में अगर आप देखोगे 215 करोड़ की प्रोविजनिंग और इस क्वार्टर में चार सौ बयासी करोड़ की प्रोविजनिंग। पिछले क्वार्टर से प्रोविजनिंग बढ़ी है, लेकिन पिछले साल के इस क्वार्टर से बहुत कम हुई है। और इसी प्रोविजनिंग के चलते हुए यहाँ पर बहुत तगड़ा नुकसान आया था इनको। आप यहाँ पर देख सकते हो, जब आप ओवरऑल सिनारियो में जाकर नुकसान को देखोगे तो आपको दिखेगा बैंक ने 1640 करोड़ के आसपास का नुकसान आपके सामने पेश किया था, जो कि इस बार एक सौ उनतीस, एक सौ तीस करोड़ रुपए के आसपास का प्रॉफिट आपके सामने पेश किया है। जस्ट पिछले क्वार्टर में इनका प्रॉफिट 101 करोड़ था, जहां से एक बढ़िया हमको जंप देखने को मिल रहा है, यानी कि जो ईपीएस में हमको इजाफा देखने को मिल रहा है, इससे इसकी प्राइस टू अर्निंग रेशियो में एक बढ़िया हमको सुधार मिलेगा। अब बात करते हैं सबसे पॉजिटिव बात की। सबसे पॉजिटिव बात यह है कि जो प्रोविजनिंग यहाँ पर इन्होंने की उसका जो हमें फल है ना वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। नेट एनपीएस कितने तगड़े से इन्होंने कंट्रोल किए हुए हैं वो आप देख सकते हो। और जो सबसे अच्छी चीज़ है कि पिछले साल के जस्ट पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में थोड़ी सी प्रोविजनिंग बढ़ाई हुई है, क्योंकि वो समय की मांग थी। हाँ, सुप्रीम कोर्ट का अभी ऑर्डर भी चल रहा है, वो सब देखा जाएगा क्या होता है। लेकिन पिछले बार से इस बार की प्रोविजनिंग डबल है, लेकिन प्रॉफिट में कोई डेंट नहीं पड़ा, इवन प्रॉफिट बढ़ा ही है। तो इस चीज़ को मैं बहुत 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 पॉजिटिव रिजल्ट मानता हूँ। कम से कम प्रोविजनिंग भी बढ़ने के बाद अगर आप प्रॉफिट को बढ़ा पा रहे हो, ये सच में एक अच्छा नंबर होता है। और अगर बैंक इतना बड़ा रिस्क लेता है एक समय एक, एक क्वार्टर में कि हम अपना 1640 करोड़ का नुकसान दिखा देंगे चलेगा, लेकिन हम प्रोविजनिंग दबा कर करेंगे क्योंकि हम इस पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, तो समझ लीजिएगा ऐसे जो बैंक होते हैं वो अपने शेयर होल्डर्स का भी चाहते हैं, क्योंकि बहुत से बड़े प्लेयर्स आकर इन्वेस्टमेंट इसी बेस पे करते हैं कि ग्रॉस एनपीए कितना है, नेट एनपीए कितना है, किस तरीके से बैंक उसको हैंडल कर रहा है। ये दूसरी चीज़ हो गई। अब जो सबसे ज़रूरी चीज़ है इस बैंक के लिए कॉस्ट ऑफ फंड्स, ये मुझे थोड़ा सा यहाँ पर एक कंसर्न दिखाई देता है, उसको मैं चार्ट पर चलकर समझूंगा। पहले आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ, कॉस्ट ऑफ फंड की बात करेंगे। एक चीज़ समझिएगा, ये बैंक जो है कोविड लो से तीन गुना बढ़ चुका है। अगर आप देखोगे तो सत्रह अठारह रुपये का लो बनाया था, पचास पचपन रुपये का हाई बना चुका है अभी पचास रुपये के आसपास, ठीक, क्लोज टू थ्री हंड्रेड परसेंट का रिटर्न दिया है। अब मैं वापस आता हूँ कॉस्ट ऑफ फंड पे, जिसको मैं यहाँ पर एक सीरियस मुद्दा मानता हूँ। इतने तेज बैंक में जो भागा दौड़ी मची, इसका मेन कारण था बैंक में गिरावट भी बहुत तगड़े से आई थी, उसी को बैंक टैकल करते हुए ऊपर अभी थोड़ा सा ट्रेड कर रहा है। लेकिन अब आप समझिएगा बात को, मैं जिस कॉस्ट ऑफ फंड की बात कर रहा था वो यहाँ पर क्यों लेकर आया हूँ। जब ये ज़्यादा एफडी पे रेट देते हैं, इवन सेविंग अकाउंट पे भी बढ़िया रेट देते हैं, तो जो वहाँ पर कस्टमर आता है वो अट्रैक्ट होकर आ तो जाता है, लेकिन यहाँ पर वो करा देता है एफडी, ठीक है। सेविंग अकाउंट नहीं यूज करना चाहता वो, क्योंकि उसको थोड़ी सी यहाँ पर मतलब अलग से सिचुएशन लोगों के लिए बन जाती है। वो कहेंगे भैया सरकार पाँच लाख की एफडी कर रही है, हम ऐसे ऐसे चार बैंकों में अगर बीस लाख का फंड है या पच्चीस लाख का फंड फंड है तो हम चार पाँच बैंकों में अकाउंट खोल लेते हैं, तो सरकार तो दे ही रही है हमको एफडी पे क्या जो मतलब होता है ना सुरक्षा की गारंटी होता है ना, इंश्योरेंस आपको एफडी में मिलती है, वो एफडी के चक्कर में लोग यहाँ पर एफडीज़ खोल लेते हैं, सेविंग अकाउंट ज़्यादा यूज नहीं करते। और इसी के कारण इनकी जो, इनके पास जो पैसा होता है, सबसे पहली चीज़ मैंने आपको कई बार बताया हुआ, कासा का फंड अगर आपके पास है करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट का, वो आपके लिए बेस्ट केस सिनेरियो होता है। एफडी अच्छा तो है कि कम से कम कस्टमर तो आपके पास आया, तो यहाँ से ये कस्टमर को अट्रैक्ट कर रहे हैं। और अगर जैसे कि मैंने कहा था ना, इनका विजन बहुत ही तगड़ा है, ये कन्वर्ट करेंगे इन एफडी कस्टमर को रेगुलर सेविंग कस्टमर में, सैलरी अकाउंट में, या फिर जो बिजनेस वाले अकाउंट्स होते हैं उनको अच्छे से कन्वर्ट अगर ये कर गए तो यही लोग बैंक को चलाएंगे, बहुत अच्छे से चलाएंगे। और मैं इस बैंक का फ्यूचर बहुत ही ब्राइट देखता हूँ। हमारे पोर्टफोलियो का भी राजा है ये, क्योंकि छोटा बैंक है, मिड कैप बैंक आप इसको एक बार के लिए मानिए तो यहाँ पर फंड ऐसा नहीं डाल देना है कि बहुत बड़ा अमाउंट डाल देना है, और कम से कम इस रेट पे तो आपको ऐसा फंड नहीं डाल देना है कि आपको बाद में पछताना पड़े। हमको अभी अगर आप यहाँ से इनका कैलकुलेशन करोगे रिजल्ट को देख करके, कम से कम रिजल्ट के हिसाब से अगर आप प्राइस टू अर्निंग निकालोगे तो आपको ये बैंक अभी एक सिनारियो में महंगा लग सकता है, क्योंकि अगर हम अगले चार साल की इनकम इतनी ही मान लें, ठीक है, पच्चीस पैसे की ही, तो एक रुपये ये कमाए कितने रुपए के स्टॉक के लिए, पचपन रुपए के स्टॉक के लिए, तो इनको पचपन के पी पे हम क्यों रखें, इस बैंक को हम पचपन की पी क्यों दें? क्योंकि जब हमारे पास आईसीआईसीआई बैंक वाले, आईसीआईसीआई बैंक का रिजल्ट इतना बेहतरीन आया है, आप जाकर उनकी पी कैलकुलेट कीजिएगा, क्या इनसे हाफ पे हैं? जी हाँ, हाफ पे हैं, तो हम वो वाला बैंक क्यों नहीं खरीदेंगे, एक ब्लू चिप बैंक। हम ग्रोथ को सम्मान देते हैं बाजार में, बाजार में बहुत बहुत से अच्छे स्टॉक्स हैं जो ग्रोथ के चलते बहुत आगे जाते हैं। इस स्टॉक की ग्रोथ स्टोरी इंटैक्ट दिखाई देती है, मैनेजमेंट की कमेंट्री बहुत ही पॉजिटिव वे में हमको दिखाई देती है, बैंक हमको जो रिजल्ट में करके दिखा रहा है वो भी बहुत पॉजिटिव वे में चीज़ें दिखाई दे रही हैं। लेकिन जो रिस्क इन्वॉल्व है, कॉस्ट ऑफ फंड को हैंडल करना, और भी बहुत सी सिचुएशन है जिसको बैंक को संभालना होगा, तभी ये आने वाले समय में एक अच्छी परफॉर्मेंस हमको दे पाएंगे। आई होप मैंने आपको रिजल्ट अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया। तो आप क्या सोचते हो इस बैंक के बारे में, और अगर आपके पास ये बैंक है या आप लेना चाहते हो तो आप अपना ज़रा रेट बताइएगा, और आपको इसके अलावा और कौन सा बैंक पसंद आता है इस छोटी सी मिड कैप कैटेगरी में। एक कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं आईडीबीआई बैंक को लेकर, तो मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ, आईडीबीआई बैंक एलआईसी का बच्चा है और सरकार ने एलआईसी के हाथों थमा दिया है। वहाँ पर भी बहुत क्वेरीज आती हैं, IDFC FIRST BANK पर भी बहुत क्वेरीज आई हैं, बहुत लोगों को ये पसंद है, लेकिन ऐसा ना करिएगा कि पसंद है तो आप यहाँ पर खरीद लीजिएगा या यहाँ पर खरीद लीजिएगा। रिजल्ट अभी इतना अच्छा हमारे सामने नहीं इन्होंने पेश कर दिया है कि अपने पचास रुपये के प्राइस को जस्टिफाई करें। आई होप आप बात को समझ पा रहे होंगे। पचास के प्राइस को ये अभी भी जस्टिफाई नहीं कर रहे हैं। आपको पता है कि ये बैंक अभी अगर हमको पैंतीस से अड़तीस रुपये के आसपास मिलता है तो वहाँ पर ये फेयरली वैल्यूड होगा, उसके ऊपर ये हाईली वैल्यूड है, मतलब आपको ऐसा नहीं सोच लेना है कि हम रैली मिस कर देंगे। हो सकता है आने वाले समय में ये अपने रिजल्ट से अपने प्राइस को जस्टिफाई करें और फिर हम आपको फ्रेश इन्वेस्टमेंट की बात कर सकते हैं। स्टॉक अच्छा है, नज़र में बनाकर रखिए, गिरावट आए दबाकर माल उठाइए। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, अगर चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लेना। हम करते रहेंगे ढेर सारे और रिजल्ट्स का एनालिसिस और मिलेंगे आपसे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में। तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय।